तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर नंबर वन है, जिसका नाम है nazirahmadkikahanilesson1, लिख भी दे रही हूँ मैं, nazirahmadkikahanilesson, जिसके राइटर कौन है, फरहतुल्लाह बेग। तो इस चैप्टर को मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, आप लोग नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। पढ़ा लेने के बाद जैसा कि मैं आप लोगों से बोली थी कि जब चैप्टर वन कंप्लीट हो जाएगा, आप लोग पढ़ लेंगे, तब फिर मैं उस चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कराऊंगी और क्वेश्चन आंसर यानी कि Subjective क्वेश्चन भी कराऊंगी। तो अपने वादे के मुताबिक आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को चैप्टर नंबर वन का सारा ऑब्जेक्टिव और सारा Subjective क्वेश्चन कराने वाली हूँ। ये सीरीज़ इसी तरह चलते रहेगा। सबसे पहले चैप्टर कंप्लीट करो और फिर उसका ऑब्जेक्टिव Subjective करो और तब अगले चैप्टर पर जाओ। इस तरह ये सीरीज चलेगा, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। But before begin the video, let me remind you that if you are new here on my channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon. फटाफट सब्सक्राइब कर ले, उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। और अभी के अभी आप लोग वीडियो को लाइक कर दे और शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके, क्योंकि मैं आप लोग को जब क्वेश्चन कराना स्टार्ट करूंगी ऑब्जेक्टिव Subjective, तो उसी दुनिया में आप लोग खो जाएंगे, तो फिर आप लोग लाइक शेयर करना वगैरह भूल सकते हैं। तो अभी के अभी लाइक कर दे और शेयर कर दे। So without any delay let's go to start.
हाँ, तो देखिए यहाँ से आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सबसे पहले स्टार्ट हो रहा है और उसके बाद से फिर मैं Subjective कराऊंगी, Subjective क्वेश्चन स्टार्ट होगा। खाका है सबसे पहला चैप्टर। चैप्टर का क्या नाम है? nazirahmadkikahanilesson, कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। ये तो मैं आप लोग को बताई ही, राइटर है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ और पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से ही दे पाएंगे। चलिए देखिए सबसे पहला प्रश्न, सबसे पहला सवाल है कि किसने फ़रहतुल्लाह बेग की बिस्मिल्लाह कराई? तो ऑप्शन ए में है सैयद अब्दुल्लाह, बी में सैयद वलीउल्लाह, सी में है सैयद अहमदुल्लाह और डी में है सैयद हशमतुल्लाह। राइट आंसर, सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B Syed Waliullah. Option number B is the right answer. जवाब ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, फ़रहतुल्लाह ने यानी कि फ़रहतुल्लाह बेग ने किससे कुरान पढ़ी, किससे कुरान शरीफ पढ़े थे? ये भी मैं आप लोगों को पढ़-, चैप्टर पढ़ाई थी तो बताई थी ना, वो थे मौलवी Qamaruddin. Option number C is the right answer. तीसरा क्वेश्चन देखिए, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने इंटरमीडिएट की सिंध कहाँ से हासिल की? तो वो इंटरमीडिएट किए थे हिंदू कॉलेज से। Option number B is the right answer. देखिए जवाब में भी लिखा हुआ है, हिंदू कॉलेज में पढ़ने के लिए जाते थे, तभी तो वहाँ का एक क्लासमेट था मिस्टर रज़ा, जिसके बारे में वो चैप्टर में जिक्र किए हैं। nazirahmadkikahanilesson, कुछ मेरी कुछ इनकी ज़ुबानी, ये तो मैं आप लोग को खाका पढ़ाई ना, उसी खाका में जि-, जिक्र है ना हिंदू कॉलेज का, वो पढ़ने के लिए जाते थे मियाँदानी के साथ, तो वहीं पर मिस्टर रज़ा मिला। देख रहे हैं, यानी कि ये जो खाका लिखे हैं इस खाका में रियल की घटना है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बा-, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग रियल में हिंदू कॉलेज में पढ़ने के लिए जाते थे और वहीं से वो इंटरमीडिएट किए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं, चार नंबर क्वेश्चन, चार नंबर सवाल है कि किस सन में मिर्ज़ा ने इंटरमीडिएट पास किया? तो वो पास किए थे उन्नीस सौ तीन। Option number D is the right answer. पाँच नंबर क्वेश्चन कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने जुडिशियल इम्तहान कब पास किया था, ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। सारा क्वेश्चन का आंसर आप लोग को पता होगा अगर चैप्टर पढ़े हैं तो। Option number B is the right answer. उन्नीस सौ दस में वो जुडिशियल इम्तहान पास किए थे। हर एक चीज़ मैं आप लोग को बोर्ड पर लिख कर पढ़ाई थी, अगर आप लोग पढ़े हैं तो आप लोग को याद आ रहा होगा सभी चीज़ें। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग हाई कोर्ट के इंस्पेक्टिंग अफसर कब बने? तो वो हाई कोर्ट के इंस्पेक्टिंग अफसर बने थे उन्नीस सौ उनतालीस। ऑप्शन नंबर डी यानी कि दाल, इसमें अलिफ बे जीम और दाल करके दिया है बस, बट आप इसको ए बी सी डी करके समझे, ठीक है। तो option number D is the right answer, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में वो हाई कोर्ट के इंस्पेक्टिंग अफसर बने थे। ये भी मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी कि याद रखिएगा, इस तरह से क्वेश्चन पूछ देता है और देखिए पूछ भी दिया है। सात नंबर क्वेश्चन कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग की शादी कब हुई? तो उनकी शादी हुई थी उन्नीस सौ आठ। Option number C is the right answer. आठ नंबर क्वेश्चन कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने कितने निकाह किए? ऑप्शन ए में है एक, बी में है दो, सी में है तीन और डी में है चार। वो दो ही निकाह किए थे, उनकी दो ही शादी हुई थी। Option number B is the right answer. Nine number question कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग का इंतकाल कब हुआ? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ पैंतालीस, बी में उन्नीस सौ छियालीस, सी में उन्नीस सौ सैंतालीस और डी में उन्नीस सौ अड़तालीस। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ सैंतालीस। nazirahmadkikahanilesson1 किसने तहरीर की, यानी कि nazirahmadkikahanilesson1 नाम का ये जो खाका है चैप्टर, इसको किसने लिखा? ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा अफजल बेग, बी में है मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग, सी में है मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग और डी में है मिर्ज़ा अब्दुल्ला। तो option number C is the right answer. Mirza Faratullah Beg ही ना लिखे हैं nazirahmadkikahanilesson, कुछ मेरी कुछ उनकी जुबानी नाम का खाका। Option number C is the right answer. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के जद अमजद मिर्ज़ा अफजल बेग कहाँ से हिंदुस्तान आए? तो मिर्ज़ा अफजल बेग जो कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के जद अमजद थे, वो बदख्शां से तर्क वतन करके हिंदुस्तान आए थे। तो देखिए option number B is the right answer. ये भी मैं आप लोग को इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी और देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछ दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बारह नंबर सवाल कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग की पैदाइश कहाँ हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी दिल्ली में। Option number B is the right answer. Mirza Faratullah Beg किस सन में पैदा हुए? ऑप्शन ए में है अट्ठारह सौ अस्सी, बी में अठारह सौ पचासी, सी में अठारह सौ छियासी और डी में है अठारह सौ तिरासी। तो ये अठारह सौ पचासी, option number B is the right answer. अठारह सौ पचासी में पैदा हुए थे, लेकिन तज़किरा नवीसों के मुताबिक ये अठारह सौ तिरासी में पैदा हुए थे। तो अगर तज़किरा नवीसों के मुताबिक पूछे तो अठारह सौ तिरासी ऑप्शन में दिया रहेगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के वालिद का क्या नाम था? पिताजी का नाम बताना है। तो उनके पिताजी का नाम था Mirza Hasmatullah Beg. Option number D is the right answer. पंद्रह नंबर सवाल है कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के वालिदा का क्या नाम था? उनके वालिदा का नाम था Musarraf Jahan Begum. Option number B में दिखाई दे रहा है, इसको टिक कर दीजिए।
मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की वालिदा के इंतकाल के वक्त फ़रहतुल्लाह की उम्र क्या थी? यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की जो वालिदा थी माँ, जब उनका इंतकाल हुआ तो उस वक्त मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की उम्र कितनी थी बताना है। वो दस ही रोज़ के थे तो उनकी वालिदा का इंतकाल हो गया, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर सत्रह कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के वालिदा के इंतकाल के बाद किसने परवरिश की? तो उनकी बेवा फूफी, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की बेवा फूफी ने उनकी परवरिश की थी। तो ऑप्शन नंबर जिम में यानी कि सी में दिखाई दे रहा है फूफी, इसको टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं अट्ठारह नंबर क्वेश्चन कि जिन्होंने फ़रहतुल्लाह बेग की परवरिश की उनका नाम क्या था? यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के बेवा फूफी का नाम बताना है। मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा रही थी तो बता चुकी हूँ कि उनका नाम था Husn Jahan Begum. Option number B is the right answer. Question number उन्नीस कि नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ से है? ऑप्शन ए में है नाविल, बी में है अफसाना, सी में है खाका और डी में है नज़्म। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा, option number A is the right answer, novel. Nazir Ahmad का ताल्लुक़ जो है ना वो नाविल से है। नज़ीर अहमद नाविल लिखा करते हैं, ना कि खाका। खाका तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग लिखते हैं ना, नाविल निगार है नज़ीर अहमद, इनको पहला नाविल निगार कहा जाता है। तो यहाँ पर इसका जवाब जो है ना वो गलत दिया है, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नाविल। आगे बढ़ते हैं बीस नंबर सवाल कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी मौलवी साहब के घर क्यों जाते थे? तो पढ़ने के लिए जाते थे ना, तालीम हासिल करने के लिए जाते थे। Option number D is the right answer. किस अरबी शायर से मुताल्लिक़ सबक पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई? तो वो अरबी शायर थे मुतनब्बी। मुतनब्बी की शेर पढ़ने के लिए दिए थे मौलवी साहब मिस्टर रज़ा को, और इतना घटिया पढ़े मिस्टर रज़ा कि मौलवी साहब भगा दिए अपने कोचिंग से। <laughs> आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, बाईस नंबर सवाल है कि फ़रहतुल्लाह बेग शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियां करते थे? तो फ़रहतुल्लाह बेग एराब की गलती करते थे। Option number B is the right answer. याद रखिएगा, मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। तेईस नंबर क्वेश्चन कि मिर्ज़ा के मज़ामीन, मज़ामीन फ़रहत कितने जिल्दों में शाये हुआ? तो वो सात जिल्दों में शाये हुआ था। Option number C is the right answer, सात जिल्दों में, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से आप लोगों का स्टार्ट होगा Subjective क्वेश्चन। यहाँ तक तो ऑब्जेक्टिव कंप्लीट, फर्स्ट चैप्टर का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो गया। अब स्टार्ट करूंगी मैं Subjective। तो उससे पहले अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब फटाफट कर लीजिए और बेल आइकन यानी कि घंटी को दबा लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक कर देना है, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक करें और शेयर कर दें अपने पड़ोस के अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके, ठीक है। I hope आप लोग लाइक शेयर वगैरह कर लिए होंगे और सब्सक्राइब भी कर लिए होंगे अगर आप लोग चैनल पर नए होंगे तो। अब चलिए स्टार्ट करते हैं Subjective क्वेश्चन। अब यहाँ से आप लोग का Subjective क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहले तो मुख्तसर सवालात है, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है और उसका आंसर। तो देखिए सबसे पहला सवाल कि फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी मौलवी साहब के घर क्यों जाते थे?
ऑप्शन इसमें नहीं रहेगा क्योंकि ये क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन आंसर है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी मौलवी साहब के घर क्यों जाते थे, अब इसका जवाब आप लोगों को लिखना है। अगर ऑब्जेक्टिव में दिया रहेगा कि तालीम हासिल करने के लिए या फिर पढ़ने के लिए तो उसको तो टिक कर देना है, लेकिन अगर यही सब्जेक्टिव में पूछ दे तो आप लोग को जवाब लिखना पड़ेगा, और वो भी एक लाइन का नहीं, मतलब दो तीन लाइन का लिखना पड़ेगा। तो जवाब में आप लोग लिखेंगे फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी मौलवी नज़ीर अहमद के यहाँ तालीम हासिल करने के लिए जाते थे। चूँकि इस ज़माने में मदारस और कॉलेज का आज, आज की तरह बाज़ाब्ता इंतज़ाम नहीं था, और था, और अगर था भी तो आज की तरह आम नहीं था। दूसरी बात यह कि उस ज़माने में यह रिवायत थी कि अमूमन तल-, तलबा उस्ताद के घर पर खुसूसी तौर पर तालीम हास-, हासिल करने के लिए जाते थे। यही बात आप लोग को लिख देना है कि फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी कहाँ जाते थे, मौलवी साहब के घर। किस लिए? तो पढ़ने के लिए, तालीम हासिल करने के लिए जाते थे। उस ज़माने में मदारस और कॉलेज नहीं थे। अभी के जिस तरह इंतज़ाम हो गया है, ऑनलाइन टीचिंग करवाया जा रहा है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, मदरसे जा रहे हैं, मस्जिद जा रहे हैं, तो उस तरह पहले इंतज़ाम नहीं था। पहले जो है ना तलबा को यानी कि स्टूडेंट्स को उस्ताद उस्ताद यानी कि टीचर के घर ही जाकर तालीम हासिल करना पड़ता था। तो इस तरह आप लोग को लिख देना है। आगे बढ़ते हैं दूसरा सवाल कि किस अरबी शायर से मुताल्लिक़ सबक को पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई। जवाब में देखिए, अरबी ज़ुबान के मशहूर शायर के कलाम पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई। देखिए यहाँ पर नहीं बताया गया है मुतनब्बी, हाँ मुतनब्बी बताया गया है। चलिए आगे पढ़ देती हूँ। हवाइयों के मिर्ज़ा, हुआयू, अच्छा हुआयू के मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मियाँ रज़ा की मियाँ रज़ा भी डिप्टी नज़ीर अहमद साहब के घर पढ़ने के लिए जाया करते थे। एक दिन दीवान मुतनब्बी पढ़ रहे थे, अशार में एराब ना होने की वजह से मियाँ रज़ा अशार को गलत पढ़ गए। इसी पर मौलवी नज़ीर अहमद चिराग पा हो गए और मियाँ रज़ा को दर्स से खारिज कर दिया। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा गलत लिखा गया है, वो एराब की गलती नहीं किए थे मिस्टर रज़ा जो है ना वो एराब की गलती नहीं किए थे, जबकि वो शेर को नस्र की तरह पढ़ दिए थे। एराब तो मतलब ठीक ठाक पढ़ रहे थे, लेकिन शेर को नस्र की तरह पढ़ दिए थे, ये इनसे गलती हुई थी। लेकिन किसके शेर को पढ़े थे, किस अरबी शायर से मुताल्लिक़ सबक को पढ़े थे, तो वो थे मुतनब्बी। याद रखिएगा, मुतनब्बी की शेर को पढ़ने के दौरान मियाँ रज़ा बहुत ज़्यादा गलती किए, जिसके वजह से मौलवी साहब यानी कि डिप्टी नज़ीर अहमद मिस्टर रज़ा को अपने दर्स से खारिज कर दिए, यानी कि अपने ट्यूशन से आप बोल सकते हैं निकाल दिए। तो इस तरह हुआ, मुतनब्बी याद रखना है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री कि फ़रहतुल्लाह बेग शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियाँ करते थे। फ़रहतुल्लाह बेग किस तरह की गलती करते थे शेर पढ़ने के दौरान, आप लोग जानते हैं, मैं आप लोग को बताई भी हूँ कि वो एराब की गलती करते थे। तो देखिए जवाब में लिखा भी होगा कि फ़रहतुल्लाह बेग की सर्फ व नहव तो कमज़ोर थी ही, जिसके वजह से नज़ीर अहमद के यहाँ तदरीस के दौरान वह शेर ख्वानी में एराब की गलतियाँ बहुत किया करते थे। वैसे भी नज़्म पढ़ने में फ़रहतुल्लाह बेग को बहुत दुश्वारी होती थी, तो फ़रहतुल्लाह बेग एराब की गलती किया करते थे। देखिए लिखा हुआ है ना। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर कि मियाँ दानी शेर पढ़ने में कैसी गलती किया करते थे।
अब मियादानी का बताना है तो मैं आप लोग को इस, इनका भी बताई हूँ कि ये शेर को नसर की तरफ पढ़ देते थे। लिखा होगा देखिए जवाब में, मियादानी शेर ख्वानी में एराब की गलती तो नहीं करते थे, लेकिन शेर को कुछ इस अंदाज से पढ़ते थे कि सुनने वाले को लगता था कि मियादानी शेर के बजाय नसर पढ़ रहे हैं। जी हाँ, ये शेर को नसर की तरह पढ़ दिया करते थे। तो इस तरह आप लोगों को पूरा आंसर लिख देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट, हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। मौलवी साहब के पढ़ाने की, पढ़ाने का क्या तरीका था? तो मौलवी साहब को पढ़ाने का तरीका यह था कि वह पहले बच्चों से ही किताब की इबारत को पढ़वाते और सुनते थे। अगर बच्चे सही सही पढ़ देते तो ठीक, वरना अपनी तलून मिजाजी के वजह से या तो ऐसे गलत इबारत पढ़ने वालों पढ़ने वाले तलबा को दर्स से निकाल देते थे या फिर डांट कर समझाते थे। फिर इबारत दर दुरुस्त होने के बाद ही इबारत की तशरीह पढ़ाते थे। तो इस तरह मौलवी साहब को पढ़ाने का तरीका था। एक और पॉइंट मैं बता दे रही हूँ, मौलवी साहब जो है ना वो चारपाई होता है ना, चौकी आप बोल सकते हैं, उस पर बैठकर उस पर भी खुद बैठ जाते थे और अपने स्टूडेंट यानी कि तलबा को भी उसी पर बैठाते थे और पढ़ाते थे। सबसे पहले जो स्टूडेंट यानी कि बच्चों का किताब होता है ना, उन्हीं के किताब से पढ़वाते थे, सुनते थे। अगर गलत गलत पढ़ देते थे स्टूडेंट तो डांट कर मतलब डांटते थे, फटकारते थे और जो बहुत ही ज़्यादा गलत पढ़ते थे उसको निकाल ही देते थे। और जब तक वो मतलब गलती सुधा-, सुधार ना दे मौलवी साहब, तब तक वो फिर आगे नहीं पढ़ाते थे। इस तरह होता था मौलवी साहब का पढ़ाने का तरीका। तो इस तरह आप लोगों को लिख देना है अगर क्वेश्चन पूछे तो। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, जिसमें आप लोगों को एकदम लंबा लंबा आंसर लिखना पड़ता है। तो देखिए सवाल नंबर दिखा है दो, क्यों लिखा हुआ है, अच्छा कोई बात नहीं है। मौलवी साहब अपने शागिर्दों से क्यों गुस्सा हो गए? अब यहाँ पर आप लोगों को लंबा आंसर लिखना होगा। तो चलिए पढ़कर इसको बता भी देती हूँ। जवाब में लिखा है, मौलवी साहब अपने शागिर्दों से इसलिए गुस्सा होते थे कि वह दर्स के दौरान शागिर्दों से पहले किताब की इबारत पढ़वा कर सुनते थे। अगर तलबा इबारत गलत पढ़ देते या कहीं एराब की गलती कर देते तो मौलवी नज़ीर अहमद साहब इबारत गलत पढ़ने को नाकाबिल मुआफ़ी जुर्म करार देते थे। मतलून मिजाज थे ही, ऊपर से ही तलबा के गलत इबारत पढ़ पढ़ना जले पर नमक का काम करता था। किसी तालिब इल्म की गलत इबारत पढ़ने पर या अरबी इबारत में गलत एराब लगाने पर वह इस कदर चिराग पा होते थे कि कभी-कभी तलबा को दर्स से निकाल दिया करते थे। तो इस तरह होता था। मौलवी साहब जो है ना, एक आप बोल सकते हैं मतलून मिजाज के थे ही, आप बोल सकते हैं चिड़चिड़ा मिजाज के थे ही। उसके बाद से स्टूडेंट जो है ना जाकर उनके पास गलत गलत पढ़ देते थे, जिसकी वजह से जले पर नमक छिड़कने का काम हो जाता था और ये बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाते थे मौलवी साहब, और या तो डांटते थे नहीं तो अपने दर्स से यानी कि अपने कोचिंग से बाहर ही निकाल देते थे वो। ठीक है, इस तरह होता था। और मौलवी साहब, मौलवी नज़ीर अहमद साहब के एक शागिर्द मियादानी का किस्सा है।
कि उन्होंने दीवान मुतनब्बी, मियादानी नहीं रहेगा यहाँ पर, रहेगा मिस्टर रज़ा, मिस्टर रज़ा ना पढ़े थे, मिस्टर रज़ा रहेगा। यहाँ पर देखिए उर्दू में भी गलत प्रिंट हो जाता है बट कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर क्या रहेगा, मिस्टर रज़ा। मिस्टर रज़ा का किस्सा है कि उन्होंने दीवान मुतनब्बी पढ़ने के दौरान मुतनब्बी के अशार को कुछ इस तरह पढ़ा कि गोया शेर नहीं नस्र पढ़ रहे हैं। मतलब मुतनब्बी के शेर को मिस्टर रज़ा इस तरह पढ़े कि मतलब शेर को शेर के अंदाज में पढ़ना चाहिए ना, लेकिन ये शेर को नसर की तरह यानी कि आम बोलचाल की तरह पढ़ दिए। मौलवी साहब एक दो अशार तक तो खामोशी से सुनते रहे, लेकिन तीसरे शेर में भी जब मियादानी ने वही गलती दोहराई तो मौलवी नज़ीर अहमद की गुस्सा की इंतहा न रही। वह मियादानी पर इस कदर नाराज़ हो गए कि उसको दर्स से निकाल कर ही दम लिया। फिर जब गुस्सा ठंडा हुआ तो दूसरे दिन उसे दर्स में शामिल किया। दूसरे दिन बुलाए ही नहीं थे, वो बोले थे कि तुम जाओ पहले बेसिक क्लास लो और फिर मेरे पास पढ़ने के लिए आना, इस तरह हुआ था। और मिस्टर रज़ा तो फिर चला गया, दोबारा दिखाई भी नहीं दिया। तो सारा कहानी मैं आप लोग को पढ़ा ही चुकी हूँ, आप लोग को पता ही होगा, तो आप लंबा चौड़ा लिख सकते हैं। ये मैं आप लोग को दिखा दे रही हूँ, इसको पढ़ लीजिए, क्योंकि पढ़ूँगी तो ज़्यादा टाइम भी लगेगा, आप लोग पढ़ सकते हैं। इतना लंबा चौड़ा आंसर दिया गया है। चलिए अब यहाँ से अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल है कि फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद से क्या सीखा। फ़रहतुल्लाह बेग अपने उस्ताद से, अपने टीचर से क्या सीखे थे? तो देखिए जवाब में लिखा है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद डिप्टी नज़ीर अहमद से बहुत कुछ सीखा, उनसे बहुत मुतासर भी हुए। पढ़ने के दौरान फ़रहतुल्लाह बेग नज़ीर अहमद की शख्सियत को करीब से देखा और बचस्म खुद मुशाहदा भी किया और शख्सियत की हर पहलू का मुआयना भी किया। फ़रहतुल्लाह बेग जब जाते थे पढ़ने के लिए नज़ीर अहमद के यहाँ, तो नज़ीर अहमद की शख्सियत को करीब से देखे थे, यानी कि नज़ीर अहमद किस टाइप के इंसान हैं, किस तरह उनका व्यवहार है, सोच विचार है, ये एकदम करीब से देखे थे फ़रहतुल्लाह बेग। और इसी वजह से तो फ़रहतुल्लाह बेग नज़ीर अहमद के ऊपर ये खाका लिखे हैं। खाका में रियल की घटना होती है। खाका मतलब मतलब मैं आप लोग को पढ़ा ही चुकी हूँ कि इस तरह लिख दो किसी इंसान के बारे में कि उस इंसान की शख्सियत पता चल जाए, ये पता चल जाए कि वो इंसान किस टाइप का इंसान है, तो उस लिखे हुए को कहते हैं खाका। तो नज़ीर अहमद के ऊपर खाका लिखकर फ़रहतुल्लाह बेग ये बता दिए हैं कि नज़ीर अहमद किस टाइप का इंसान है, उनकी शख्सियत कैसी है। तो ये क्या हो गया, नज़ीर अहमद की कहानी नाम का जो चैप्टर है ये क्या है, खाका है। और ये लंबा चौड़ा जो है ना फ़रहतुल्लाह बेग के बारे में ही यहाँ पर डिस्कस किया गया है। फ़रहतुल्लाह बेग किस क्या क्या सीखे हैं नज़ीर अहमद से, वो लंबा चौड़ा लिखा गया है। चलिए मैं पढ़ देती हूँ। और आगे फ़रहतुल्लाह बेग के उस्ताद डिप्टी नज़ीर अहमद से गैर मामूली तौर पर मुतासर होने का ज़िंदा सबूत यह है कि उन्होंने अपने उस्ताद का एक खाका लिख डाला और उर्दू नस्र में खाका निगारी की एक मजबूत रिवायत कायम की। उसके बाद से ही उर्दू में सिर्फ खाका निगारी की बहुत से कदरदान पैदा हो गए। देखिए फ़रहतुल्लाह बेग अपने उस्ताद डिप्टी नज़ीर अहमद से ये मुतासर थे, मोटिवेट थे। इसी वजह से तो फ़रहतुल्लाह बेग अपने उस्ताद यानी कि अपने टीचर डिप्टी नज़ीर अहमद पर खाका लिखे थे। तो ये एक सबूत मिल गया कि फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना अपने उस्ताद से बहुत कुछ सीखे थे, जिसके वजह से वो अपने उस्ताद यानी कि अपने टीचर के ऊपर खाका लिखे। और आगे ये लंबा चौड़ा आप लोग देख ही सकते हैं, मैं पढ़ूंगी नहीं because बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा। तो आप लोग, आप क्या कीजिए, आप लोग इसको पढ़ लिया कीजिएगा या फिर कॉपी में लिख लिया कीजिएगा। ये सारा एकदम लंबा चौड़ा आंसर दिया गया है, जितना लंबा हो सके आप आप इसको शॉर्ट कट भी कर सकते हैं या फिर जितना लंबा दिया गया है ये क्वेश्चन का आंसर उतना लंबा लिख भी सकते हैं। तो ये हो गया इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फ़रहतुल्लाह बेग की खाका निगारी के बारे में लिखिए। इनकी खाका निगारी के बारे में लिखना है कि ये किस तरह की खाका लिखते हैं। तो उर्दू के नस्र अदब पर गौर करने से पता चलता है कि नाविल, अफसाने, तज़किरे और दास्तानों के शुक्म से ही खाका निगारी की पैदाइश हुई है। मज़कूरा नसरी असनाफ़ में किरदार निगारी की मरहला में अक्सर व बेशतर किरदारों का खाका पेश करने की रिवायत रही है। उन्हें उन्हें मुकाला मकामात में खाका निगारी की इब्तदाई शक्लें दस्तयाब हुई, जैसे हुई जिसे अदबाए ने आगे चलकर एक आज़ाद सिन्फ़ के तौर पर फ़रोग़ दिया। अब नाविलों और अफसानों के साथ साथ अलग से भी अलग से भी दाफर तादाद में खाके दस्तयाब हैं। उर्दू में ख़ुतूत ग़ालिब और आब हयात में मुख्तलिफ़ शख्सियात के ताल्लुक़ से ऐसे नस्र पारे, पारे मिलते हैं जिन्हें खाकों के सिलसिले में इब्तदाई तहरीरी तसव्वुर करना चाहिए। ये लंबा चौड़ा आंसर लिखा गया है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद डिप्टी नज़ीर अहमद का खाका डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी के उन्वान से लिखा, जिसे खाका निगारी की तारीख़ में शाहकार तसव्वुर किया जाता है। और यहाँ पर याद रखिएगा, फ़रहतुल्लाह बेग को जो है ना पहला खाका निगार कहा जाता है और उनका सबसे पहला लिखा हुआ खाका कौन है? यही है डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। ये लंबा चौड़ा आप लोगों को लिख देना है आंसर जो भी लिखा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक बार मैं आप लोगों को दिखा दे रही हूँ, ठीक है। I hope देखिए इतना लंबा चौड़ा, इसको अगर मैं पढ़ूंगी तो बहुत ही ज़्यादा लंबा वीडियो शूट हो जाएगा, बट हम शॉर्टकट में लेकर चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल इक़्तिबास की रोशनी में सवालों के जवाब दीजिए। यहाँ पर एक इक़्तिबास यानी कि टुकड़ा दिया गया है उसी चैप्टर का, nazirahmadkikahanilesson1 का जो चैप्टर है ना उसी का एक टुकड़ा यहाँ पर दे दिया गया है और इससे मुताल्लिक़ क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, मतलब इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है, इसका आप लोगों को जवाब देना है। तो सबसे पहले इस इक़्तिबास को पढ़ लीजिए। जब तक कोई धक्के देकर ना निकालेगा उस वक्त तक तो हम जाते नहीं, और जाएंगे तो, तो भी फिर आ जाएंगे। तो ये आप लोगों का इक़्तिबास है, टुकड़ा है। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखिए। सबसे पहला क्वेश्चन है कि यह कौल किसका है, मतलब ये किसने कहा है। तो जवाब में है यह कौल मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ही ना बोलते हैं कि जब तक मुझे धक्के देकर बाहर कोई नहीं निकालेगा तब तक हम लोग जाते नहीं हैं, और अगर निकाल भी दे तो फिर से हम लोग वापस आ जाएंगे। तो ये मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग कहते हैं। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, इस कौल में धक्के देने की बात क्यों कही गई है। इस कौल में, इस इक़्तिबास में धक्के देने की बात क्यों कही गई है बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा है कि इस कौल में धक्के देने की बात इसलिए कही गई है कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग डिप्टी नज़ीर अहमद के चहेते शागिर्द थे, जानते थे कि उस्ताद का गुस्सा मसनूई है, वह सिर्फ इल्म के शौक़ को आज़माने के लिए तालिब इल्मों को जानने के लिए कहते थे। दूसरी बात यह कि वह नज़ीर अहमद के सामने ढीठ भी हो गए थे। तो इस तरह आप लोगों को लिख देना है आंसर। आगे बढ़ते हैं पाँच नंबर क्वेश्चन, फिर से इक़्तिबास वाला पूछा है कि दर्ज ज़ैल इक़्तिबास की रोशनी में सवालों के जवाब दीजिए। फिर से यहाँ पर एक टुकड़ा दिया गया है, खुदा महफूज रखे तुम जैसे शागिर्दों, शागिर्द भी किसी के ना होंगे, शागिर्द क्या उस्ताद के उस्ताद हो गए। अच्छा भाई मैं हारा मैं हारा, अच्छा खुदा के लिए किताब उठा लो और सबक पढ़कर मेरा पंड छोड़ो। तो ये बोले रहते हैं कौन? देखिए क्वेश्चन पूछा गया है कि यह कौल किसका है, मतलब ये किसने कहा है, तो ये डिप्टी नज़ीर अहमद बोले रहते हैं कि अच्छा जाओ किताब लेकर आओ और जल्दी से सबक पढ़ो और मेरा पंड छोड़ो। ठीक है, अब देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है कि यह बात किससे कही गई है, तो यह बात मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग से कही है। मौलवी साहब जो है ना अपने शागिर्द से बोले हैं। इस कौल में किससे छुटकारा पाने की बात कही गई है, तो इस कौल में मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग से छुटकारा पाने की बात कही गई है। हालांकि दो लोग पढ़ने के लिए गए रहते हैं ना, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग और मियाँदानी। तो जो मतलब पढ़ छोड़ो यानी कि पीछा छुड़ाने की बात जो है ना, मौलवी साहब दोनों मतलब मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग और मियाँदानी दोनों लोगों से छुटकारा पाने की बात कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन कि इस कौल में कौन किसका उस्ताद हो जाता है, तो इस कौल में आप लोग जानते ही हैं मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग नज़ीर अहमद के उस्ताद हो जाते हैं। नज़ीर अहमद यानी कि मौलवी साहब खुद ही बोलते हैं कि तुम लोग मतलब शागिर्द क्या उस्तादों के भी उस्ताद निकले, यानी कि टीचर के भी टीचर निकले। मतलब इस कौल में कौन उस्ताद बन जाता है, कौन टीचर हो जाता है, तो वो है मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग। तो ये हो गया आप लोगों का जवाब।
तो ये था ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर वन का सारा ऑब्जेक्टिव और सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन। I hope आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आया होगा, और अगर आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे तो सारे ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाए होंगे, I hope. तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो भी कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हमें चीज़ें समझ में आ चुकी हैं, और कोई भी कंफ्यूजन है तो भी लिख कर बता दे, ठीक है। और वीडियो को अभी तक शेयर नहीं की है तो शेयर कर दे, लाइक कर दे, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।